Create friendly atmosphere, दोस्ताना माहौल डेवलप करें, फ्रेंडली एटमॉस्फेयर डेवलप करें, क्रिएट करें। और जब वो माहौल डेवलप हो जाएगा, जब वो एनवायरनमेंट क्रिएट हो जाएगा, जब वो एटमॉस्फेयर प्रिवेल हो जाएगा आपके इर्द गिर्द, आपकी ऑर्गेनाइजेशन में, आपके फाउंडेशन में, तो इवेंचुअली आपकी ऑर्गेनाइजेशन को भी फ़ायदा पहुंचेगा, आपकी पर्सनैलिटी में भी ग्रोथ होगी और आपसे जो कनेक्टेड कस्टमर्स, आपसे जो कनेक्टेड क्लाइंट्स होंगे वो भी ग्रो करेंगे और वो भी आपकी सर्विसेज से इक्वली फ़ायदा उठा सकेंगे। फ्रेंडली एटमॉस्फेयर की बहुत इंपॉर्टेंस है और जब फ्रेंडली एटमॉस्फेयर क्रिएट हो जाता है तो बहुत आसानी हो जाती है मसाइल को हल करने के लिए, मसाइल को जो है सॉल्व करने के लिए और मसाइल को जो है रिजॉल्व करने के लिए। ये इंतहाई अहम है समझना कि फ्रेंडली एटमॉस्फेयर आखिर क्रिएट किस तरह होता है। मैंने ये बात इस सेगमेंट में कर तो ली कि फ्रेंडली एटमॉस्फेयर क्रिएट करें, पर ये किस तरह होगा? वो इसी तरह होगा जिस तरह मैंने पिछले सेगमेंट्स में टॉलरेंस और पेशेंस की बात की। जब आप टॉलरेंट होंगे, जब आप में पेशेंस होंगे, इसमें आपको एक और चीज़ एलिमेंट आपको लगाना पड़ेगा, you need to be bit humorous. आप अगर ह्यूमरस हैं और आपका अगर मिजाज जो है हंसी मजाक का भी है और आप अगर रीज़नेबल वे में मजाक कर सकते हैं, मजाक को सह भी सकते हैं और आप एक अच्छे हल्ले गुल्ले के साथ, अच्छे अपने अच्छी सलाम दुआ के साथ और एक अच्छे कुलीग की तरह अगर आप किसी भी इन्वायरमेंट में रह सकते हैं तो डेफिनेटली आप अपने कस्टमर्स को, आप अपने क्लाइंट्स को किसी न किसी तरीके से अपनी गुफ्तगू से, अपने इंटरेक्शन से इंगेज भी रख सकेंगे। ये बहुत इंपॉर्टेंट है। जब आप अपने क्लाइंट को, जब आप अपने कुलीग को इंगेज रख सकेंगे अपनी बातों से, अपने ख़यालात से और अपने कहे गए जोक से या अपनी कहे गए अच्छी बातों से, जब वो कनेक्टेड रहेगा आपका कस्टमर और आपका क्लाइंट, तो डेफिनेटली जो है वो जो आपसे कनेक्टेड होंगे क्लाइंट और कस्टमर, हर तरफ आप हर वक्त आपकी तरफ लौट के आएंगे and they will always be looking for you to to get their queries resolved. तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है समझना, ये बहुत इंपॉर्टेंट है जानना कि जब आप फ्रेंडली एटमॉस्फेयर क्रिएट कर देंगे, जब आप फ्रेंडली इन्वायरमेंट, फ्रेंडली माहौल को जब आप क्रिएट कर लेंगे तो कितना आसान और ये कितना जो है ईजियर हो जाएगा और कितना जो है आपके लिए जो है आसान और कितना जो है ये आपके लिए जो है इतना एक अच्छा इन्वायरमेंट बना लेगा कि जिससे आपको भी आसानी होगी और आपसे जो कनेक्टेड जो दूसरे लोग भी हैं, जो क्लाइंट्स और कस्टमर है, वो भी आपसे इस चीज़ का इक्वली फ़ायदा उठा सकेंगे और इसकी अफादियत से भरपूर जो है उससे एडवांटेज उठा के आगे ग्रो कर सकेंगे। तो मेरा इस सेगमेंट में बताने की यही कोशिश थी कि फ्रेंडली एटमॉस्फेयर को आप अच्छे तरीके से क्रिएट करें और जब फ्रेंडली एटमॉस्फेयर क्रिएट होगा तो सब लोग आपके साथ इंगेजिंग और अच्छे तरीके से कनेक्टेड रहने की हमेशा कोशिश करेंगे और इस तरह आपकी पर्सनैलिटी में भी ग्रोथ आएगी, आपसे कनेक्टेड लोगों में भी ग्रोथ आएगी और आपकी ऑर्गेनाइजेशन और कंपनी भी time to time, time to time उनका ग्रोथ रेट बढ़ता हुआ चला जाएगा।